इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Healthy Roots cold pressed सरसों का तेल अपनी बहुमुखी प्रतिभा के लिए जाना जाता है। सरसों का तेल या सरसों का तेल कई भारतीय घरों में एक प्रमुख घटक है। ये तेल अपनी शुरुआत से ही लोकप्रिय रहा है। इसका तेज स्वाद, तीखी गंध और उच्च धुआं बिंदु इसे गहरे तलने और हिलाकर तलने के लिए एकदम सही बनाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, कोई रसायन नहीं, कोई संरक्षक नहीं, कोई गर्मी प्रक्रिया नहीं। स्वस्थ जड़ें कोल्ड प्रेस्ड सरसों का तेल तेल की सभी प्राकृतिक विशेषताओं और पोषक तत्वों की रक्षा के लिए बिना गर्म किए या कोई रसायन मिलाए पैक किया जाता है। दो, पारंपरिक रूप से निकाला गया कच्ची घानी सरसों का तेल लकड़ी के मथनी में तिलहन को कुचलकर निकाला जाता है। यह महत्वपूर्ण पोषक तत्वों, तेल की समृद्ध सुगंध और स्वाद को संरक्षित करने में मदद करता है। तीन, रिफाइंड तेलों का स्वास्थ्यवर्धक विकल्प। शुद्ध सरसों के तेल में स्वस्थ वसा होती है, जो सभी प्रकार के खाना पकाने और तलने के लिए उपयुक्त है, भोजन को अत्यधिक हल्का बनाता है और भोजन द्वारा कम अवशोषित होता है। चार, अवसादन। कंपनी बड़े पैमाने पर उत्पादन या निकाले गए तेल को अत्यधिक फिल्टर करने में विश्वास नहीं करती है। अपरिष्कृत तेलों को मैन्युअल रूप से फिल्टर किया जाता है, जिसमें बीजों के बहुत छोटे कण होते हैं जो नीचे बैठने की प्रवृत्ति रखते हैं। ये बसे हुए बीज कण विटामिन ई के समृद्ध स्रोत हैं। पाँच, कोई कृत्रिम स्वाद या सुगंध नहीं। परिष्कृत तेलों को केवल प्रस्तुत करने योग्य बनाने के लिए स्वाद और सुगंध के साथ मिलाया जाता है, लेकिन हम उनमें से कुछ भी नहीं जोड़ते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।